मुझे लगता है कि तुम कमजोर बहुत हो मैंने सुनाए कि तुम अपना ही काम ढंक से नहीं कर बाते तुम इतने आलती हो कि तुम्हें खुद के काम के लिए ही दूसरों के भरोसे बैठने न पढ़ता है फिर तुम एक सवाल खुद से पोछना कि आखिर ऐसा क्यों? यह जिन्दगी है क्या तुम इतने कमजोर हो कि तुम्हें अपना काम खुद नहीं कर सकते क्या तुम इतने कमजोर हो कि तुम्हें हर बार याद लनी पड़ दिये कि यह काम जरूरी है क्या तुम इतने कमजोर हो कि तुम हर बार भोल जाते हो कि तुम्हारे जिन्दगी का मकसद क्या है क्या तुम इतने गये गुजरे हो कि तुम्हें इतना भी याद नहीं रहता कि तुम्हें मेहनत करनी है या फिर तुम्हारे दिमाग में इसका ख्याल नहीं आता कि जिन्दग कितनी important है। तुम्हारे सोच से भी तेज वक्त निकल रहा है। और तुम जो ही बस अपने आपको course रहे हो। मुझे समझ भी नहीं यादा है कोई इतना कमजोर कैसे हो सकता है तुम खुद को नहीं समझा सकते कि तुम्हारे लिए सही क्या है और तुम्हारे लिए वलत क्या है तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत नहीं है कि तुम खुद से जीत सको तुम अपने अंदर के इंसान को हरा सको और तुम अपने अंदर के डर से जीत सको तुम अंदर से इतने कमजोर हो कि तुम हमेशा बात भोल जाते हो कि तुम्हारे अंदर इतनी पावर है कि तुम हर एक काम कर सकते हो इस दुनिया में जो impossible है तुम्हारे अंदर इतना तेज है तुम्हारे अंदर इतनी काबिलियत है कि तुम सब कुछ पास सकते हो जो तुमें चाहिए बस उसके सर्थ ही है कि उसके लिए महनत करना पड़ेगा यार ऐसे बैठ के आलस में खुद को कोश के या फिर वक्त को गवा की क्या हाथ लगता है जिन्दगी मिली है कुछ बहतर करने के लिए जिन्दगी मिली है कुछ बड़ी उचायों पे पहुचने के लिए ये जिन्दगी मिली है अपनी पहचान परानी के लिए ये संदगी मिली है खुद के पैरों पे खड़े होने के लिए लेकिन तुम क्या करते हो ये सवाल तुम्हें खुद से पूछनी के जरूरत है और ये भी पूछना कि क्या तुम इतने कमजोर हो कि तुम्हें ये बात हर रोज कोई और याद दिलाता है ये ठीक नहीं है मुझे बस यही याद दिलाना था कि तुम्हार लिए कल फिर एक और नया मौका है उसको मत गवाना मेनत करना और अपनी तियारी में लग जाना क्योंकि अभी यही जरूरी है